पर GPS डिवाइस लगाई जा रही हैं मार्क फेड ने GPS से निगरानी करने का ठेका हैदराबाद की ट्रांस ग्लोबल कंपनी को दिया है जो इन दरों ट्रकों में GPS लगाने का काम कर रही है मासमन जिले में धान परिवन के लिए लगाई करीब 500 ट्रकों में GPS लगाई जा चुके हैं जिससे धान खरीदी किंद्रों से धान की लोडिंग होने के बाद संग्रण किंद्र और राइस मिल तक पहुंचने के दुरान ट्रकों की निगराने की जा सकेगी किसान भी स्विवस्ता को पहले की तरह होने वाली चूरी लोगी जा सकेगी लगाने से कहां पे गाडियां जा रही है, कहां ब्यापारी ले जा रहा है, कहां अनलोड किया जा रहा है, कहां तक उसकी दुरी है, कहां तक उसको पहुचना है, उसका जो पर्मिट है, पर्मिट कहां का कटा है और कहां जा रहा है, वो जी पिएस से यहां जो उसका वार रू इसमें अभी तक सावा 200 GPS जो है ना फिटमेंट के लिए आज फून हो जाएगा, अभी मैं रिपोर्ट ले लूँगा, सावा 200 और मुझे लग अगले एक या दो दिन के अंदर का हमारे पोर्टल ट्रांस्पोर्टिंग की GPS कम्प्लीट हो जाएगी, मिलिंग के लिए मिलर भी आफर करना इस्टार्ट करेंगे जो है चार सो ट्रके पर जो है इस बार जो है इस बार जो है इस बार जीपीएट लगाया गया है और तकरीबन जो है यह जीपीएट कारगार साबिस हो रहा है जहां पर लोटिंग हो रहा है वहां पर से जो है ट्रक निकल रही है और निर्धारिक जगा पर रूट अपना त जुए गदोड़ू करता था वो नहीं होंगे क्योंकि on line process में जो जो है GPN जो है ट्रेक device वहां पर लगाय हुए है वह monitoring हमेसा कर रही है और इस पर एक और option डाला गया है कि अगर जो है ट्रक जो है route divert होता है तो route divert का जो है message पेल करके route पेल करके ओ मेसिज जो है वहाँ पर मोनिटरिंग करता के पास पहुँच जाएगा और वो निर्धारी समय में उस ट्रक चाला को भी जिता निर्डेश दे सकते हैं जहाँ पर वो ट्रक के जो है लगतार जा रही है मेरे साथ शीधर शंद्राकर किसा नेता है हमारे साथ फोल लैंड पे चुल गए है शीधर जी स्वागत आपका जी जी सर्ट ट्रकों के अंदर अब जीपियस लगाया जा रहा है कितनी सुगमता इससे आएगी जीपियस लगने से सबसे पहले चीज तो ब्रष्टा चार रुकेगा जी जो ब्रष्टा चार महल वहाद का गाड़ी में पहले होता था पुरो में विपनेन वी भाग से जाना है उसको पांच किलो मेटर और बिल में दिखाते थे बिल बॉचर जाता था दस किलो मेटर का इससे करोड़ रुपिया की बचत होगी और दूसरी चीज क्या है धान की जो हेरा फेरी होती थी जीपियस सिस्टम लग जाने के करण माल कहां जा रहा है वहां कहां जा रहा है कितने किलो मिटर में जा रहा है उनको डंपिंग कहा हुए है इसमें काम मिराईगी लगता है आपको बिल्कुल बिल्कुल सरकार चाहती है कि हेरा फीरी सब रुके पिछले समय हम लोग देखते थे हम तो इस मामलें बहुत सगंत जानते हैं जी ट्रकों में अफरा तपरी होती थी ट्रांसपोर्टिंग में बड़ा बड़े मात्रा में घाल मिल होता था जी इस सब को बंद करने के लिए सरकार ने जी पिए सिस्टम चालू किया है जी इससे रोग लगेगी ये धान की जो चोरी होती थी या ट्रांसपोर्ट में जो दूरी के नाम में चोरी होती थी यो सब में पर एक लगाम लगेगा जी और शुक्रिया विरोट जी हमारे से आड़ जोडने के लिए स्रीधर शुन्द्राकर किसान नेता है हमारे साथ लगाता ह। फो लैन पर प्जोड़ेहए है स्रीधर जी जी पे सिस्टम अब लग trendsend jsem अब लागू हो गया है कितने टुकों में जी पे सिस्टम और लगना ह आकड़े कितने में लगे हैं मेरे पास है नहीं लेकिन GPS सिस्टम सारे वाहनों में लगनी चीए विपनन विभाग में होने वाली अनिमित्ता को रोका जा सके और सुगमता से सरकार को सरकार के पास राजसों बच्चे अविकास कारियों में लगे ही तक कि इसके पूरो में जो हो रहा था कई साथ करोड का गोटाला हो चुका है धान जाना है एक राइस्विल में जाता था किसी और दूसरे जगा opener जगा और उसके कारण कई हजार करोडन रुपीया का गोटाला हो चुका है GPS System सरकार लगा रही है इस निश्चित रुप से सरकार को माल वहां को जो माली को उसको भी बचात होगा क्योंकि कई वहां गायाफ हो जाते थे वह बचेंगे सरकार को धन भी बचेगा और ब्यवस्थित रुप से अंसासित रुप से GPS System लगने से फाइदा हो सकता है शुक्रे रेक राज चुनने के लिए